असलाम लेकुम मैं आज आपको बताऊंगा प्राडो TX 4x4 कैसे की जाती है तो वीडियो को शुरू करते हैं ज्यों दोस्त ने चैनल पर फिलीज चैनल को सस्क्राइब कर ले तो वीडियो को शुरू करते हैं जी जनाब हम गाड़ी में आ चुके हैं और हम गाड़ी को सबसे पहले ओन कर लेते हैं तो मैं आज आपको बताऊंगा तरीके कार 4x4 TX कैसे की जाती है तो जनाब पहले मैं आपको बता दूँ यह पार्किंग पर खड़ी हुई है गाड़ी हमारी सामने आपको यह 4x4 का यह लिवर नजर आ रहा है ठीक है और आपको मैं बता दूँ के 4x4 जो है कहां पे जरुरत पढ़ती है इसकी P पे है भी R रवार्स एन नीटल D पे ड्राइफ S मतलब कि मैनूल भी इसको चला सकते हैं तो चलें आपको बता रहा था हमें के इसकी जरुरत तब पढ़ती है जब आप कहीं कोई ऐसा मुश्किल रस्ता होता है जिसमें कोई की चड़ बगेरा है जब कहीं पे कोई खटे हैं कहीं पे कोई गाड़ी फास जाती है तो आप इसको 4x4 करके वहां से निकाल सकते हैं यह अब हमें इसको 4x4 पे कर दिया हमने तो यह सामने आपके एक आप्शन बिलिंग कर रहा है चारों टैरों का तब यह अब रुक गया है तो समय लो एक्टिफ हो गया अपने गाड़ी गेर में डाल लिये अब हम थोड़ी से स्पीड देंगे अगर हम फसे हुए हैं तो हम इसको ठिकाल लेंगे ठीक है की चड़ो गेरा में कहीं पे भी अगर उस सुरत में भी आपकी गाड़ी नहीं निकल रही वहां से तो आप सामने नजर आ रहा है एल फॉर एल आप इस पे भी करके तो फिर ज्यादा इसकी पावर जो है वो वीलों को लॉक कर लेता है और जो है वहां से आपके निकलने में मज़द करता है फॉर बई फॉर आपको जरुरत नहीं पड़ती मतलब कोई अगर कहीं कोई मुश्किल जग बाड़ी भागती है अगर आप इसको पिक वाइज और यह यह देखें आपको मैं दिखा रहा हूं हमने यह फॉर एल फॉर पर किये तो यह सामने आपके ऑप्शन शोर है ना इसमें अब यह इसने वीलों को लॉक कर लिया अब इसको स्पीड देंगे अगर कई में फसे हु इसमें कोई इतना कोई इशू नहीं है हाँ आपकी गाड़ी गेर में भी है तो आप इसको कर सकते हैं कोई मसला नहीं है और पीपे भी करके इसको आप कर सकते हैं ठीक है अब हम इसको आफ कर लेंगे तो यह देखें पहले आपने यह आफ करना है इसको फॉर बाइ फॉर प पे लेके जाएंगे ठीक है एक दम से नहीं लेके जाना अब हम इसको टू विल पे लेके जाएंगे यह हो गया तो यार यह आपको वीडियो ज़रूर अच्छी लगी होगी यार अप लिज चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक भी करें शेर भी कर दें और अच्छा से क कमेंट्स कर दें अल्ला हाफीज